हर व्यक्ति अपने बच्चों के लिए बहतर भविश्य चाहता है और कोई भी इसमें अलग नहीं है, हम सभी यह चाहते हैं कि जैसा हमारा भवश्य है या जैसी जिन्दकी हमने जीए हमारे बच्चे निश्चत तोर पर उससे बहतर जीवन जीएं और हम चाहते हैं कि बहुत अच्छी शिक्षा हम उन्हें दे पाएं क्योंकि हमें लगता है अच्छी शिक्षा से ही जीवन बहतर हो सकता है इसलिए हम जो है सबसे अच्छी स्कूल में उन्हें डालते हैं सबसे अच्छी टीचर के पास हम उन्हें ट्यूशन के लिए भेजते हैं मगर हम स्वास्थे क कहीं नजर अंदास कर देते हैं, आज हम स्वास्थे पर बाद करना चाहते हैं कि ये कितना जरूरी है, तो अच्छे स्कूल फीस के साथ साथ सेहत भी बेहत जरूरी है, अगर वो स्वस्थ रहेंगे तभी वो स्कूल में अच्छी तरह से परफॉर्म कर पाएंगे, हो ये गया है कि आजकर जंग फूड का चलन बहुत जादा हो गया और इस वज़ा से पोशक तत्व जो है, जो भोजन से पोशक तत्व मिलने चाहिए, वो बच्चों को बहुत कम मिल पाते हैं, कई पर ऐसा भी होता है कि हम विस्थ होते हैं और अपनी विस्था में हम बच्च तो आप वो अगर कर रहे हैं, जरूर करिए, उसके साथ-साथ हमें स्वास्तर प्रत चीजें कौन-कौन सी देनी हैं, इस तरह से देनी हैं, उसको हम समझते हैं. पोशक तत्वों की जब कमी हो जाती है, तब बच्चे बार-बार बीमार पढ़ते हैं, बच्चे बहुत कोमल होते हैं, उनकी इम्मुनिटी बहुत होती है, तो उनकी इम्मुनिटी बढ़ी रहे, इस बात की कोशिश हमें करनी चाहिए. तो जब हम junk food बच्चों को खिला रहे हैं, तो साथ साथ में हमें कुछ ऐसी चीज़ें भी खिलानी चाहिए, जिनसे कि उनके शरीर में पोशक तत्वों की कमी ना हो पाए, क्योंकि कमी से ना सिर्फ बच्चे बार बार बीमार पढ़ रहे हैं, बलकि शारिरिक तौर पर दुर करना जाते हैं, जब पोशक तत्वों की कमी होती है, तो उन्हें ये सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, भोजन में भी अरुचियों जाती है, वो खाना भी ज्यादा खाना पसंद नहीं करते हैं, और स्वास्थे प्रत खाना तो वो बिलकुल खाना पसंद नहीं करत तो पोशक तत्वों की कमी से शारिरिक विकास में कमी और इस तरह की बहुत सारी समस्याइं पाई जाती हैं, उनकी हाइट भी कम बढ़ पाती है और उनका वजन भी कम बढ़ पाता है। मार्केट में जितने भी ज्यादा तर अपलब्ध हैं जो दूद में मिला करके या बच्चों के लिए जो अपलब्ध हैं उनमें पोशक तत्वा कम होते हैं और चीनी, चॉकलिट, मिल्क पाउडर, आटा ऐसे ज्यादा पाये जाते हैं जो हमारे बच्चों को नुकसान पहुं ingredients में vitamins और minerals सबसे आखिर में लिखा गया, इसका मतलब vitamins और minerals सबसे कम मात्रा में डाले गए हैं और यहां पर botanicals का कहीं जिक्र ही नहीं है, इसका मतलब यह हुआ, बच्चों को जिन vitamins और minerals की जरूरत है, वो इस particular health supplement में कम डाले गए हैं, इसी तरह से एक और health supplement का ingredient का label में आप को दिखाना चाहती हैं, इसमें पहले वाले से थोड़े ज़्यादा डाले गए हैं, इसमें आप कुछ amino acids के नाम भी देख सकते हैं, मगर फिर भी minerals और vitamins बिलकुल आखिर में लिखे गए हैं, इसका मतलब वो थोड़ी कम मात्रा में ही डाले गए हैं, इसी के साथ यह एक और प्रसिद ब्रैंड का ingredient का label है, इसमें आप देखेंगे तो बिलकुल आखिर में लिखा गया है vitamins और उसके बाद में लिखा गया है salt, तो इसका मतलब minerals और probiotics, prebiotics या botanicals तो कहीं डाले नहीं गए हैं, सिर्फ vitamins डाले गए हैं, वो भी सबसे कम मात्रा में डाले गए हैं, इस पर हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, vitamins और minerals जैसे पोशक तत्व या botanicals जैसे पोशक तत्व, supplement के साथ साथ आपको इसको घर पर भी fruits और सबसियों के जरिये आपको अपने बच्चों को देते रहना चाहिए, क्योंकि उन्हें ज्यादा पोशन की ज़रुरत है, उनकी बढ यह मेरे ख्याल से इस presentation का सबसे important point है और अगर यह आपने समझ लिया, तो इसके बाद आप कभी भी अपने बच्चों की स्वास्थे के लिए, कि ना तो किसी तरह का समझोता करेंगे, और ना किसी तरह की लापरभाई करेंगे, बच्पन में जो भी चीजें पैदा होने से पहले और उसके बाद में बच्पन में करीब 10-12 साल की उम्र तर जो भी कमियां बच्चों की स्वास्थे में रह जाती हैं, उन्हें वापस पलटना या उन्हें रिवर्स कर देना मुम्किन नहीं हो पाता है, ज्यादा तर तोर पर मुम्किन नहीं हो पाता है, जैसा कि हमने परसों के सेशन में समझा था, अगर बच्चे न्यूटरचार्ज बच्चों को अगर DHA नहीं मिलेगा और गर्ग में अगर उनके ब्रेन का विकास ठीक से नहीं होगा और आंखों का विकास ठीक से नहीं होगा, तो आप उनके पैदा होने के बाद कितना भी उन्हें DHA खिल या जो स्वास्थ अस्वस्त गर रह जाते हैं तो वो अपरिवर्कनिय होता है इसलिए ज़रूरी है कि हम बच्पन में उनके खाने पीने का उनके मानसिक और शारलिक स्वास्थिर का दोनों का पूरी तरह सिध्यान रखें ताकि आगे बढ़कर जवानी में और आगे की उम्र में वो कभी यह न कह सके कि बच्पन में ऐसा हो गया था इसलिए इदर्द अभी भी मेरे साथ है वो यह कह सके कि बच्पन में मुझे बहुत स्वस्त खाना खिलाया गया इसलिए मैं आज भी स्वस्त हूं और मैं यह कह सकती हूँ क्योंकि मेरे फादर डॉक्टर है और बच्पन से हमें बहुत ज्यादा न्यूट्रिशिस खाना खिलाया गया उसकी वजह से मैंने यह मेहसूस किया कि मैं यूश्वली जितना लोग फिजिकल स्ट्रेस बरदाष्ट कर सकते हैं मैं उससे थोड़ा ज्यादा परदाष्टिर पाती हूँ क्योंकि बच्पन में बहुत ज्यादा न्यूट्रिशिस डाएट पर हमें पाला गया था इसलिए आज से आप ये फैसला करें कि आप अपने बच्चों को बहुत ज्यादा पोशन के साथ मांसिक और शारेट दोनों पोशन के साथ पालेंगे जब भोजन में परियाप्त प्रोटीन नहीं मिलता है तो बच्चों की लंबाई ठहर सकती है दियेचे कम मिलता है तो दिमाग को पोशन कम मिलता है तो बच्चों के दिमाग का वो विकास कम हो सकता है कई बच्चों की उचाई जो है उम्र के हिसाब से काफी कम होती है यह कुछ आंकड़े हम आपको दिखाना चाहते हैं कि पोशन की कमी से प्रभावित हर तीन बच्चों में से एक बच्चा भारत में रहता है क्योंकि हम पोशन पर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं जो हमारे हाथ में होता है, जो हमें ठीक लगता है हम उसे अपने बच्चे को इतना ज्यादा मात्रा में खिला देते हैं कि हमें लगता है बस उसका पेट भरना ज़रूरी है भारत में आप देखी आपर लिखा गया है भारत में पांच वर्ष से कम उम्र वाले लगभग आधे बच्चे लंबे समय से कुपोशत रहते हैं बच्चानी बच्चपन से उनको पोशन पूरा नहीं मिला होता है यह 50, almost 50% बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पोशन कम मिला होता है उनकी उचाई उम्र के हिसाब से काफी कम होती है उनका विकास अधूरा होता है एक आवरेज इंडियन की हाइट जो है वो एक आवरेज अमेरिकन या एक आवरेज यूरपियन से कम है क्योंकि हमारे इहां पर बच्चपन में पोशन भरा खाना खिलाने का पूरा सा रिवास कम है अभी तक कई बच्चे अपनी उचाई और उम्र के हिसाब से काफी दुर्बल होते हैं उनकी एज के हिसाब से बहुत जादा दुर्बल होते हैं और यही दुर्बलता बच्पन से लेकर के उसके बाद आगे के पूरे जीवन में कायम रहती है बहुत बार भारत में पांच वर्ष से कम उम्रवाले बच्चे हर पांच बच्चों में से एक बच्चा दुर्बल होता है यानि कि उसका शालरिक विकास और शालरिक मसल्स का विकास उस तरह से नहीं हो पाता है जितना पांच वर्ष की उम्र तक होना चाहिए भारत में 5 वश से कम उम्रवाले लगवत, 43% बच्चों का वजन उनकी उम्र के अनुपात में असामान्य तह कम होता है तो हाइट भी कम है, वजन भी कम है, मसल मास भी कम होता है ये इसी वजह से है क्योंकि पोशन कम दिया जा रहा है हम यहाँ पे almost 50% बच्चों की बात कर रहे हैं इसका मतलब भारत के आधे बच्चे इन समस्याओं से पी रथ है प्रोटीन, जो बच्चों के विकास में एक महत्वकून पोशक्तत्व है प्रोटीन जो है वो ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी है प्रोटीन के क्या फाइदे है बच्चों के विकास में मदद करता है शारेरिक अंगों का रख रखाव करने में मदद करता है जब हम प्रोटीन के बारे में बात करते हैं जब हमने पी वी एमेफ परबाद की तब हमने ये बात की थी कि प्रोटीन तीन तरह से काम करता है, आपकी मसल्स को बढ़ाता है और आपकी मसल्स का रखरखा करता है और साथ ही में आपकी मसल्स का रिपेर भी करता है जो डामेज हो रही हैं मसल्स उनका रिपेर भी करता है और मेंटेन करता है तो तीन काम करता है बचपन में मसल्स को बढ़ाना बहुत जरूरी है और बचपन में मसल्स ग्रोग करती हैं तो इसलिए बहुत जरूरी है कि प्रोटीन सही मात्रा में उचित मात्रा में बच्चों की शरीग में जाए ताकि न सिर्फ muscles का रख रखाव हो पाए बलकि muscles का विकास हो पाए और रख रखाव भी हो पाए रिपेर भी हो पाए बच्चे बहुत खेलते हुपते हैं शाररिक उनका श्रम बहुत जादा होता है तो उस वक्त जो muscles का damage होता है उसकी भी instant repair की जरूरत होती है तो ये बात हमे द्यान रखनी है कि मासपेशिया बनाने में प्रोटीन उनकी उम्ड में सहयब होता है इसलिए उन्हें सही प्रोटीन अच्छी quality का प्रोटीन अच्छा प्रोटीन और सही मात्रा में प्रोटीन और regular प्रोटीन दे ना बहुत जरूरी है प्रोटीन की कमी से बच्चे जो है वो बार बार बीमार पड़ते हैं यानि उनकी शरील की रोग प्रतिरोधक शमता जो है वो कम हो जाती है तो अगर बच्चों को बीमारी से बचाना है तो उन्हें अच्छी मात्रा में हमें प्रोटीन देना जलूरी है लग भग पचास प्रतिशत स्कूल जाने वाले बच्चे नियमित रूप से नाश्ता नहीं करते हैं एक तो सुभा जल्दी स्कूल भागने की तयारी रहती है और उस वक्त उन्हें कुछ भी खिला पाना बहुत मुश्किल होता है तो पचास प्रतिशत तक बच्चे नाश्ता नहीं करते हैं इसका मतलब कुछ ऐसा चाहिए जो अगर नाश्ता ना किया जाए तो एक या दो मिनित में फटाफट पी लिया जाए और वो नाश्ते से भी ज्यादा स्वास्थय प्रत को ज्यादा नियूट्रिशन बच्चों के शरीर को प्रदान कर सके रात बर की नीन के बाद जब उनके बढ़ते शरीर को पोशक तत्व की आवश्यकता होती है इसलिए नाश्ते को इंगलिश में बोला जाता है ब्रेक फास्ट तो रात बर जो आपने फास्ट किया है आपने तुछ नहीं खाया है उसको जब सुभा ह में तोड़ना है उस फास्ट को तो उस वक्त बहुत ज़रूरी है कि उनके शरीर में जो जाए वो ऐसी चीज हो जिसमें पोशक तत्व भरपूर मात्रा में हो सो दाट वो उनकी बोडी को के विकास में मदद कर सके तो जब नाश्ता नहीं करते हैं तो क्या होता है उनके शा जब उन्हें बहुत कुछ सीखना है तो सीखने की शमता में कमी उस वक्त नहीं आनी चाहिए याददाश्त और शाक्षनिक प्रदर्शन के साथ साथ भागनात्मक और मनोवज्यानिक कुशलता पर प्रतिकूल असर पड़ता है यानि मेमरी भी वीक होती है और भागनात्मक और मनोवज्यानिक कुशलता पर भी गलत असर पड़ता है बच्चों का behavior थोड़ा चिर्चड़ा होने लगता है अगर भूख लगी है और उन्हें पूरी तरह से अच्छा कोशक तत्वो वाला खाना नहीं मिल पाया है तो उनका चिर्चड़ा होना स्वाभाविक है और जब बहुत बच्चपन होता है दो साल से कम उम्र में तब तक तो आप बच्चों की आदतों को ढाल सकते हैं लेकिन जब बच्चे थोड़ा बड़े हो जाते हैं तो बहुत आनकानी करने लगते हैं तो कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए जो nutritious हो स्वास्थिप्रत हो और tasty भी हो जिससे बच्चे आराम से खा सकें या पी सकें ये देखें 81% भारती माता हैं 81% भारती माता हैं अपने बच्चों को सब प्रकार के भोजन लेने में आनकानी करने वाले picky eaters मानती हैं यानि सिर्फ 19% माताओं को मम्यों को ये लगता है कि हमारे बच्चे सब कुछ खा लेते ह 81% मम्यों को ये लगता है कि हमारे बच्चे आनकानी करते हैं तो अगर बच्चे आनकानी कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि पोशन उनके शरीर में जा नहीं रहा है अगर बच्चा खा ही नहीं रहा है धंक से तो पोशन जा नहीं रहा है दूसरा मम्या कुछ जादा हमारा दि ताकि बच्चा कम से कम उसका पेट तो भरे वो कुछ खाए तो सही हमें इसमें एक बैलन्स को मेंटेन करना है आप लाड़ प्यार जरूर कीजिए उन्हें ऐसी चीजें जरूर बना करके दीजिए मकर साथ साथ में उन्हें स्वास्थिप्रत चीजें न्यूट्रिशिस चीज खाने की भी हमें आदत डलवानी पड़ेगी यह भी हमारी एक जिम्मधाली है कई माता यह मैसूस करती है कि उनके बच्चों में उर्जा का अभाव है और वे जल्दी ठक जाते हैं अब ही जब हम घर में हमने लॉकडाउन का वक बताया है आपने अपने बच्चों में हमने बहुत ज़्यादा ध्यान पोशन के हिसाब से नहीं रखा हो क्योंकि हमारी आदत नहीं है अभी ज़्यादा ध्यान रखने की तो इस वज़ा से उनके शरीर में पोशन की कमी और एक्सराइस की कमी दोनों कमीयों से उल्चा का अभाव रहता है और वे जल्दी ठक जात हैं अब मस्तिश के विकास के लिए बहुत सारे पोशक तत्वे हैं जो लाग प्रदाम कर सकते हैं यहां पर हमने कुछ पोशक तत्वों की लिस्ट आपको दिखाई है यह ऐसे तत्वे है जो मस्तिश के विकास में काम आते हैं आप चाहें तो थोड़े बहुत नोट करके रखे हैं जब आप किसी से बात कर रहे हूं तो आप यह बता सकते हैं इन मेंसे कुछ besteht नाम तो भौत आसान है याद रखने में जैसे iron हम अक्सर यूज करते हैं, phosphorus ना हम अक्सर यूज करते हैं, DHA तो हमारा product यह है, जिसको हम अच्छी तरह से समझते हैं, तो हम यह DHA बोल सकते हैं, vitamin B, B complex vitamins हम अच्छी तरह से use कर सकते हैं, vitamin C का आप बोल सकते हैं, तो यह कुछ चीज़ें आप नोट कर प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाने के लिए ये पोशकततप चाहिए आईरन, एल लाइसीन, जिंक, कॉपर, सेलेनियम, वाइटमिन ए, वाइटमिन ए और प्रोबायोटिक्स. इसमें से प्रोबायोटिक्स एक ऐसा नाम है जो आप समझते हैं. आपने बहुत बार सुना है ये न प्रोबायोटिक्स दिया जाता है क्योंकि ये उनकी रोग प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाने में बहुत मदद करता है. अब शारल एक विकास के लिए ये बहुत सारे तत्वे हैं, बहुत सारे पोशक तत्वे जो मदद करते हैं. पहला है पूटीन, फिर एल लाइसीन, मैग दूसरे के साथ की ज़रूरत होती है क्योंकि एक दूसरे के बिना बहुत बार वो शरीर में एब्जॉब नहीं हो पाते हैं या ऐसा कहूं कि एक दूसरे की मदद करते हैं शरीर में एब्जॉब होने के लिए. इसलिए इन सारे पोशक तत्वों का साथ होना, किसी भी सप्ल यह वो पाचेक एंजाइम्स और वाइटमिन्स उत्पन करते हैं जो बच्चे की गट हेल्थ को उसके डाइजेशन को उसकी पाचन क्रिया को बहुत अच्छा बनाता है यूश्वली बच्चे बीमार परते हैं पेट के कारण पेट में अगर घरबढ है जैसे अगर कांस्टिपेशन है या पेट में लूज मोशन हो रहे हैं या डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है तो बच्चे बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं इन फाट बड़ों की भी बहुत सारी समस्यां पेट से शुरू होती है तो बच्चों के लिए प्री और प्रोबाइटिक बहुत ज़रूरी है जो उनकी गट हेल्द को उनके डाइजेशन को सही रगते हैं ताकि वो कम बीमार पड़े पोशकतत्वों से भरपूर सप्लिमेंट्स जो है वो शारीरिक वृध्धी और मानसिक विकास बढ़ाने और रोज-रोज के संक्रमन की रोगठाम में मदद कर सक तो न्यूटरचार्ज इसलिए बनाया गया क्योंकि बच्चे आसानी से न तो टैबलेक्स खा सकते हैं और न बच्चे आसानी से बहुत जादा पोशन वाला खाना खाते हैं और न हम उतने पोशन वाला खाना उन्हें दे रहे हैं जितना उन्हें जरूरी है इसलिए ये बह लगातार दूर होती रहे या लगातार भर भरपाई होती रहे इसकी, ऐसा ही एक supplement है, NutriCharge Kids. इंडिया का पहला ऐसा supplement है और अभी तक भी एक मात्र ऐसा supplement है, जिसमें 49 essential nutrients डाले गए हैं, किसी भी और supplement में आपको 49 essential nutrients नहीं मिलेंगे. 10 botanicals डाले गए हैं, किसी भी और product में botanicals नहीं डाले गए हैं, थोड़ी देर पहले मैंने आपको कुछ प्रख्यात brands के ingredients के labels दिखाए थे, और हमने देखा किसी में भी botanicals नहीं डाले गए हैं, आगे हम इस session में इन botanicals का फायदा समझेंगे, कि अगर ये डाले गए हैं तो ये क्या सोच करके NutriCharge Kids में डाले गए हैं, साथ ही में इसमें तीन प्रकार का protein डाला गया है, इसमें 39 vitamins और minerals डाले गए हैं, 3 pre और probiotic डाले गए हैं और 5 macro molecules डाले गए हैं, जैसा मैंने आप से कहा, पहला ऐसा drink है, जिसमें 49 nutrients हैं और 10 botanicals हैं, तीन प्रकार के protein डाले ग डाला गया है, वो शारिरिक विकास में मदद करता है, बच्चों के शरीर को बढ़ने में मदद करता है, NutriCharge Kids में जो दूसरा protein डाला गया है, वो है milk protein, जो बच्चों की रोख प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने में मदद करता है, और NutriCharge Kids में डाला गया है तीसरा whey protein, जो बच्चों की मसल मास को बढ़ाता है, किसी भी और सप्लिमेंट में आपको ये तीन प्रोटीन का कॉंबिनेशन नहीं मिलेगा, एक बार वापस में इसको चाहूंगी कि आप रिवाइस करें, न्यूटरचार्च किड्स में तीन प्रकार की प्रोटीन डाले गए हैं, आप प्रोटीन जो है, वो मसल मास को बढ़ाने में मदद करता है, इसी तरह से न्यूटरचार्च किड्स में तीन प्री और प्रोबायोटिक्स डाले गए हैं, एक प्री बायोटिक डाला गया है, जिसका नाम है फ्रक्टो ओलेगो सेकराइड, और दूसरा दो प्रोबायोटिक् प्रोबायोटिक्स डाले गए हैं, जो बच्चों की गट हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, जो बच्चों के पाचन की जो शमता है उसको बहुत बनाते हैं, बच्चों की गट सिस्टम में, वो कुछ अच्छे बाक्टीरिया पैदा करते हैं, जिससे उनकी पाचन शक्त बेहतर होती है, जो आतों में लाबकारी बाक्टीरिया का संतुलन बनाए रखने में मदद करते हैं, इम्म्यूनिटी को बढ़ाते हैं और पाचन को ठीक करते हैं, ये काम करते हैं, प्री और प्रोबायोटिक्स न्यूटीरिचार्ज किड्स में 39 वाइटिमिन्स और मिनरल्स डाले गए हैं, जो उनकी रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाते हैं, उचित पाचन वा मेटबॉलिजम को बनाए रखते हैं, उर्जा का स्तर बढ़ाते हैं और शाररेक विकास में मदद करते हैं इसी तरह से, न्यूटीर चार्ज किड्स में जैसा मैंने आपको बताया, दस बोटानिकल्स डाले गए हैं, आए ये हैं उन बोटानिकल्स के नाम, हम एक एक करके समझते हैं कि बोटानिकल्स बच्चों को किस तरह से पाइदा पहुँचाते हैं, बोटानिकल्स पे स्पेश और ये सारे जो भी बोटानिकल्स डाले गए हैं, ये रीसर्च के बाद डाले गए हैं, यहां पर ये रीसर्च अवैलेबल है, जो बता रहा है कि इस स्टिमुलेज एपिटाइट, बच्चों की भूख बढ़ाने में ये मदद करता है, इसी तरह से ग्लिसराइजा ग्लाब को बढ़ाता है, विटस्विनिफेरा ठंडवर खांसी से राहत दलाने में सहयग है, यहां पर आप देखेंगे ये जो रीसर्च है, इसके हिसाब से ये बताया गया है, that it releases the mucus from the affected parts of the respiratory system, so ये mucus को, कफ को बाहर निकलता है और ठंडवर खांसी से राहत दलाने में सहयग है, टीनोस्पोरा कार्डिकोलिया ये बच्चों की IQ में सुधार लाने में मदद करता है, फिर से ये देखिए यहां पर, it plays an important role in improving cognition, concentration and memory, तो ये जो है इसलिए डाला गया है ताकि बच्चों की memory का विकास हो, बच्चों की बुद्धी IQ में सुधार आए, क्यारम ये शरीर की immunity को मजबूत करने में साहयक है, रोग प्रति रोधक्षमता को बढ़ाता है, ये देखिए यहां research में लिखा गया, it enhances the immune system to ward off colds and flu and other viral infections, तो ये खांसी जुकाम बुखार जैसे viral infections को दुद्धाने में मदद करता है, जिंजिबर official is, ये जो है वो flu और सर्ती को ठ ठीक करने में साहयक है, ये फिर से एक research में आपको यहां पर दिखा रही हूँ, कि Ayurveda में इसको बहुत जादा काम में लिया जाता है, बहुत सारी illnesses को हटाने में बहुत सारी बीमारियों के इलाज में जैसे indigestion यानि अपच, नौजिया, चक्कराना, उल्टी होना, कॉफ, जो काम भुखार ऐसी चीज़ों के लिए इसको ठीक करने के लिए इसको काम में लिया जाता है और इसी लिए ये न्यूत्रिचाज किन्स में भी डाला गया है, Osimum Sanctum नाम से आपको शायद समझ आया होगा ये नाम सुना सुना सा है NutriCharge S5 में डला होगा है तुलसी है तो ये श्वसन्ट रनाली को मजबूत बनाने में लाबकारी है ये इस पर research है It is an effective remedy for cough ये बहुत सारे काम करती है और इससे पहरे भी जो Botanicals आपको दिखाए गए सब बहुत सारे काम करते है मैं आपको बता रही हूँ बच्चों के संबंध में वो क्यों लाबकारी है और किस लिए किस लाब के कारणी ये NutriCharge किज में डाले गए है चिली पेपर का सत्वव बिषाती में बधनांक को खोलने में बहुत मददगार है ये इस पर रीसर्च है ओरिग्यानों का सत्वण छाती में जो संक्रमन या वेिमारी जो infection हो जाता है और खासी से बचाव करने में बहुत मददगार है ये इस पर रीसर्च किगए है आप देखेंगे बहुत पुराने जमाने से इसका यूज जो है वो खासी और छाती के संक्रमन से बचाव करने के लिए जो भी respiratory problems हैं जो भी सांस लेने से संबंध समस्या हैं उनका निवारं करने के लिए बहुत सारे doctors पुराने जमाने से इसको काम में लेते रहे हैं cinnamon का सत्व हानिकारत free radical से होने वाली oxidative शती से बचाव में मददकार है यह बहुत important है यह एक antioxidant की तरह काम करता है cinnamon और किसी भी और nutritional health supplement में antioxidant की तरह कुछ नहीं डाला गया है हमने डाला है ताकि बच्चों को भी क्योंकि वो पूरा दिल किसी ना किसी तरह के pollution या जो हम खाना खा रहे हैं उसमें भी बहुत सारा toxins हैं तो उनसे उनका भी exposure होता रहता है इसके जरूरी है कि उनके शरीर में ऐ oxidative शती को कम करने में मदद कर पाएं यह इस पर एक research है cinnamon पर तो NutriCharge Kids के overall lab क्या है आपने समझा NutriCharge Kids में protein डाला गया है तीन तरह के protein डाले गए हैं NutriCharge Kids में 29 vitamins और minerals डाले गए हैं NutriCharge Kids में 10 botanicals डाले गए हैं तो इन सब का मिल जुलकर NutriCharge Kids का lab क्या होने वाला है यह हमने कर रहा है clinical research और उसमें यह lab हमें बताए गए हमें पता चले उस research में जो research हुआ था clinical trial हुआ था double blind study था मतलब बच्चों को क्या दिया जा रहा है यह ना बच्चों को पता था ना बच्चों के parents को पता था और ना जो लोग दे रहे थे उनको पता था कि क्या दिया जा रहा है तो कुछ बच्चों को NutriCharge Kids दिया गया कुछ बच्चों को ऐसा कोई powder दिया गया जिसका कोई effect ही नहीं है जिसको placebo होते हैं जिसका ना कोई फा is able to effectively increase the weight of the children in the age group of 5 to 12 years. तो मतलब पांटसस बारा साल के बीच में बच्चों का वजन बढ़ा, नुट्रिचाज चिद्स लेने वाले बच्चों का वजन बढ़ा. It was also found that height and BMI of the children was increased. तो जो उनकी height है और जो BMI है वो भी बढ़ा. The overall performance of the nutritional supplement in improving the development skills of the children is effective in terms of verbal comprehension. जो उनकी बात करने की शमता है उसमें बहुत स्यादा बढ़ात्री डिखाई दी. साथ में ये लिखा है, there were no adverse drug reactions has been reported in the treatment group of Nutricharge Kits Powder and Placebo. इसका मतलब ये है कि इसका कोई भी side effect नहीं है. clinical trial जो होता है और जो clinically proven certificate मिलता है उसके दो मतलब होते हैं. पहला ये कि जो product बना है, जो product पर clinical research हुआ है वो पूरी तरह से effective है. और अभी मैंने आपको बताया कि उसका क्या effect रहा, वजन बढ़ा, height बढ़ी और verbal comprehension जो है. बच्चों का overall विकास हुआ और उनकी बात करने की शमता या बात को समझने की शमता बढ़ी. तो ये हुआ इसका असर. साथ-साथ यहां लिखा है कि इसका कोई adverse effect नहीं हुआ, यानि इसका कोई नुकसान बच्चों के शरीर में नहीं हुआ. तो ये पूरी तरह से safe to use और पूरी तरह से effective है. ये मतलब है किसी भी product के clinically proven होने का. तो ये जो clinically proven results आपको बताये गए, वो यहां पर हमने हिंदी में लिखकर आपको बताये हैं कि बच्चों के वजन, उचाई, लंबाई, उचाई मतलब लंबाई, BMI को बढ़ाने के साथ साथ विकासात्मक कॉशल, यानि शाब्दिक समझ भूज में सुधार लाने के लिए ये इसका, ये असर हमें NutriCharge Kids के clinically proven clinical trial में दिखाई दिया. तो ये जो तीन तरह के protein हैं, वो बच्चों की उचाई बढ़ाने में मदद करते हैं, मसल्स और शाररिक ताकत को बढ़ाने में, इसी तरह से जो prebiotics हैं और vitamins और minerals हैं, वो gut health को बहतर बनाने में मदद करते हैं, जो prebiotics और vitamins और minerals हैं, वो immunity बढ़ाने में भी साहता पहुँचाते हैं, जो prebiotics, vitamins, minerals वो energy को भी बढ़ाते हैं और बच्चों को physically active रखते हैं, सक्रिय रखते हैं, उनमें उर्जा को भर कर रखते हैं, जो botanicals हैं, वो बच्चों को रोगों से लड़ने की शमता प्रदान करते हैं, सर्थी, खांसी और रोजाना की जो भी छोटी-मोटी problems होती रहती हैं, उनसे बचाने में botanicals मदद करते हैं, अब Nutri-Charge Kids Coco, इसमें डाला गया है Real Coco Powder, यह जितने भी nutrients मैंने आपको बताएं, 29 vitamins and minerals, 10 botanicals, 3 प्रकार के protein, यह सब बहुत फाइदा पहुँचाते हैं और उसके बाद में, usually, कंपनिया क्या करती हैं कि कुछ flavor डाल देती हैं ताकि बच्चे उस supplement को आराम से पी सकें, हमारे पास भी option था हम flavor डाल सकते थे, मगर क्योंकि Nutri-Charge compromise करता ही नहीं है और Nutri-Charge हर चीज में यह सोचता है कि जो दिया जाए उससे फाइदा कैसे पहुचे, तो इसमें डाला गया real cocoa powder जिससे एक पंथ दो काज flavor भी मिल गया बहुत अच्छा और टेस्ट भी मिल गया और उसके फाइदे भी बच्चों को मिलते हैं, क्या फाइदे हैं यह anti-oxidant से भरपूर है और यह जो है ingredient वो FACCI द्वारा approve किया हुआ ingredient है, इसी तरह से Nutri-Charge Kids mango में इसको हम mango के synthetic extract से flavor डाल सकते थे, मगर ऐसा नहीं किया गया है, इसमें real ilfanzo mango powder डाला गया है, जिससे बच्चों की आँखें स्वस्त रहती हैं, तृष्टी में सुधार होता है, उनकी memory बढ़ती है, इसमरन शक्ती बढ़ती है और उनकी immunity बढ़ती है, बाड़ पर आप सुन रहे है immunity बढ़ना, रोप्रति रोधक्षमता बढ़ना, बच्चों के लिए immunity बढ़ना या immunity का होना बहुत important है, क्योंकि बच्चा अगर कम बीमार पढ़ेगा तो बच्चा बढ़ेगा बहतर, जब बच्चा बीमार पढ़ता है तो दो नुकसान होते हैं, एक तो वो जो बीमार हो रहा है तो उसके शरीर को नुकसान पहुँच रहा है, दूसरा वो जितने दिन वो बीमार रहा, उतने द इतनी मजबूत हो कि ये छोटी मोटी प्रॉब्लम्स जुकाम खासी खुखार तो उनको बिल्कुल छू ही ना पाए उसके लिए जरूरी है कि आप उन्हें अच्छा पोशन दें आप उन्हें रोज न्यूत्रिचार्ज किड्स दें बच्चों की शरीर की बढ़ती जरूरत को पूरा करता है 100% शाखाहारी प्राड़क्त है उप्योग के लिए सुरक्षत है जैसा मैंने आपको अभी बताया करता हैjud। 강ी करता है उसिर्षट वाफ पुपर की कैले है अफ्योग के लिए पूरी तरह से सुरक्षत है तो ये दो सुस्वादें में आता है एक आम के स्वाद में एक चौकलीच के स्वाद में इसको आप स्वाध ही बोलिये, इनको आप फ्लेवर बिलकुल भी मत बोलिये, क्योंकि ये फ्लेवर है ही नहीं, ये स्वाध है इसमें जैसा मैंने आपको बताया, रियल कोको पाउडर डाला गया है, रियल मैंगो का पाउडर डाला गया है इसका मतलब यह है कि यह, ताकि उनका फायदा भी पहुंच सके, इसका मतलब यह है कि यह स्वाद में आते हैं यह Neutral Charged Kids का हम आपको एक लेवल दिखा रहे हैं कि कितनी शक्ती, कितनी एनरजी यह आपको देता है, बच्चों को देता है अब किसे लेना चाहिए, यह कैसा सवाल है, जो सब यूशुली पूछते हैं, आप नोट कर लें, दो से तेरा वर्ष के सभी बच्चों को यह लेना चाहिए और जैसे जैसे बच्चों की उम्र बढ़ रही है, अगर आप दो साल पर एक स्कूप से शुरू कर रहे हैं, तो जैसे जैसे बच्चों की उम्र बढ़ रही है, आपको उसको दो स्कूप पर आ जाना चाहिए तीन साल के बाद आप करीब दो स्कूप रोजाना देना शुरूर करें, दो साल से भी दे सकें तो बहतर है, और तेरा वर्ष तक पहुंचते पहुंचते आप इसे तीन स्कूप कर सकते हैं, क्योंकि जब बच्चा बढ़ता है, तो इसकी शालेरिक जरूरतें भी बढ़ती हैं बनाना कैसे है, अब तक हम आपको बताते रहे हैं कि आपको दूध में न्यूट्रिचार्ज गिड्स जो है भोल लेना है, थोड़ी चीनी मिला देनी है, मगर बच्चों को बहुत जरूरी है, बड़ों का भी जब मन होता है कि एकी चीज नहीं मिले, हमें वेराइटी मिले, और क्योंकि हमारे लिए जरूरी है कि हम बच्चों को न्यूट्रिचार्ज गिड्स बच्चे खुश हो करके पीपाएं, मां करके पिएं, मन से पिएं, क्योंकि जो मन से खाया या पिया जाता है, वो शरीर को ज़्यादा खाला करता है, तो आपको इस तरीके से बना करके द दूद गरम नहीं होना चाहिए या तो आप रूम टेंपरेचर पे लें या ठन डालें उसमें आप कोई भी गूदे वाला फल पल्पी फ्रूट जैसे केला है आपल है आम है यह सब गूदे वाले फल हैं कोई भी एक फल आप उसमें मिलाएं साथ में आप चाहें तो थोड़ी डालें और एक स्कूप नुट्रचाज किट्स पाउडर का डालें साथ में ब्लेंड करें उसको मिक्सी में बहुत स्वादश स्मूदी बनती है वो बच्चों को पिलाएं इस तरह से आप रोज बदल सकते हैं फ्रूट रोज बदल सकते हैं तो ऐसे करके आप बच्चों को रोज अलग-अलग टेस्ट की स्मूदी बनांके पिलाएं आपको भी बनाने में मज़ा आएगा रोज अलग-अलग वराईटी और बच्चों को भी पीने में बहुत मज़ा आएगा अब जब हमने बात की शारिरिक विकास की हमारे लिए जरूरी है कि बच्चों का मानसिक विकास का भी हम ध्यान रखें पहला point जो बच्चों के लिए ध्यान रखने का है आप उनके मन को आप उनके दिमाग को हमेशा अपनी positive बातों से मजबूत बना करके रखें और दिमाग जो है उसमें memory रहे दिमाग अच्छी तरह से developed रहे उनकी आखी तरह से developed रहे इसलिए हमने बनाया है न्यूटरचार्ज DHA twist यह ऐसा capsule है जो आपको खोल करके इसको खोलना है और इसके अंदर जो है आपको जो capsule है उसको आपको खुमा करके खोलना है और उसका जो oil है वो आपको बच्चे के खाने में डालना है यह आप किसी भी चीज में डाल करके दे सकते हैं इसके अंदर strawberry और vanilla का स्वाद है जो आप जिस चीज में मिलाएंगे उसमें वो flavor आ जाएगा तो आप जिस भी चीज में डालें उसमें ध्यान रखें कि इसका flavor बदलेगा यह दूद में, juice में, खीर में, इस तरह की मीठी च बच्चा जब उपरी आहर लेने लगता है चाहे वो 5 महीने की उम्रह हो या 6 महीने की उम्रह हो या 4 महीने की उम्रह हो जब से वो उपरी आहर लेने लगता है तो इसका मतलब यह हुआ कि उस उपरी आहर की वजह से बच्चा मा का दूद कम पी रहा है और जब बच्चा मा क इसको उपर वाला क्या रोटेट करेंगे, तो इसके अंदर से जो ओयल निकलेगा उसको आपको खाने में मिला रहा है तो बच्चा जब उपरी आहर नहीं लेता है, कम ले रहा है, मा का दूद कम पी रहा है, तो DHA कम मिल रहा है इसलिए उस वक्त उसे DHA शुरू करने की, आपको शुरू करने की ज़रूरत है, 50 mg DHA, तो जब उपरी आहर लेता है, लेना शुरू किया, वहां से लेकर दो साल तक आपको एक न्यूट्रिचाज DHA ट्विस्ट का कैप्सिल देना है, जब दो साल के बाद ब्रेन 6 साल से 13 साल तक आपको तीन DHA ट्विस्ट के कैप्सिल देने है, DHA ट्विस्ट से लाब क्या होने वाला है, मैं फिर से लाब परसों तो बताये थे, आज फिर से मैं रिपीट करना चाह रही हूं, ताकि हमें शाररिक और मानसिक विकास, दोनों का जो पैकेज है ये, ये देखने की शमता को बढ़ाता है, DHA जो है, हमारी जो आँख है, उसकी संरचना का बहुत इंपोर्टन हिस्सा है, तो ये देखने की शमता को बढ़ाता है, बच्चे की बोलने की शमता को भी बढ़ाता है, लाइंविज पावर को भी ये बढ़ाता है, तो ये 100 परसेंट श दोनों को साथ में ही दीजिए और अगर आप किसी को प्रमोट कर रहे हैं किसी को बता रहे हैं तो भी साथ में बताए क्योंकि ये शारिरिक और मानसिक विकास का एक कम्प्लीट पाकेट है इसको रोज साथ ही लेना चाहिए अब हम समझेंगे कि नुटरिचार्च किड्स वाल के प्रोटीन का कॉंटेंट भी सबसे ज्यादा है और बोटैनिकल दस सिर्फ नुटरिचार्च किड्स में है जो और किसी और प्रोड़क्त में नहीं है तो इस तरह से हमें ये समझ में आया कि नुटरिचार्च किड्स एपसलिटली वाल्यू फॉर मनी यानि कोस्ट और फा पाइदे का बिल्कुल सही बैलंस है न्यूटरिचार्ज किल्स में